बच्चों, आज आप मेरे साथ आपकी पाठ्यपुस्तक बसंत भाग एक का पाठ नौ पढ़ रहे हैं, जिसका की नाम है टिकट एल्बम। बच्चों, यह एक कहानी है और इस कहानी को लिखने वाले कहानीकार हैं हमारे सुंदरा रामास्वामी जी। बच्चों, ये जो सुंदरा रामास्वामी जी हैं, ये तमिल भाषा के लेखक हैं और आपकी जो यह कहानी है वह भी इन्होंने तमिल भाषा में लिखी है। तब आप लोग यह सोच रहे होंगे कि तमिल भाषा की कहानी को हम हिंदी में कैसे पढ़ेंगे। तो बच्चों, तमिल भाषा से हिंदी भाषा में अनुवाद इनका सुमति अय्यर जी ने किया है। हाँ बच्चों, जो आप कहानी पढ़ेंगे वह कहानी हिंदी भाषा में सुमति अय्यर जी के द्वारा अनुवादित है और इस कहानी के कहानीकार का नाम है सुंदरा रामास्वामी जी। बच्चों, आपकी जो यह टिकट एल्बम कहानी है यह आप लोगों के लिए बहुत ही अच्छी कहानी है। इस कहानी को पढ़कर आप बाल मन में चलने वाली बहुत सारी बातों के बारे में जानेंगे और यह कहानी आपको कुछ शिक्षा भी देगी। बच्चों, आज आप मुझे एक बात बताइए, आप सभी लोग विद्यार्थी हैं, आप विद्यालय जाते हैं तो आपकी शिक्षक या शिक्षिका आपको गृह कार्य करने के लिए देती है। कई बार वो विशेष रूप से गृह कार्य करने के लिए भी देती है आप लोगों को। तो उस गृह कार्य को पूरा करने में आप बहुत मेहनत करते हैं, बहुत कठिन परिश्रम करते हैं। उसके बाद आप अपना प्रोजेक्ट तैयार कर कर शिक्षक के सामने लेकर जाते हैं। शिक्षक या शिक्षिका को वह प्रोजेक्ट बहुत अच्छा लगता है, सारे बच्चों के सामने आपकी तारीफ़ करते हैं तो आपको बहुत खुशी होती होगी। लेकिन दूसरे दिन कोई बच्चा बिना किसी मेहनत के एक और प्रोजेक्ट तैयार करके ले आता है, जिस प्रोजेक्ट को तैयार करने में उसके माता-पिता, उसके बड़े भाई-बहन मदद करते हैं। फिर दूसरे दिन जब शिक्षक उसकी प्रशंसा करता है तो आप लोगों को कैसा महसूस होता है? आप लोगों को उससे ईर्ष्या महसूस होती होगी। आप लोगों को लगता होगा कि मैंने तो बहुत कड़ी मेहनत के साथ ये प्रोजेक्ट तैयार किया है और इसने तो इस प्रोजेक्ट को तैयार करने में बिल्कुल भी मेहनत नहीं की है। उस समय आपके मन में कैसे भाव उत्पन्न होते होंगे, आपको क्या महसूस होता होगा? बच्चों, आपको उससे ईर्ष्या होती होगी, जलन होती होगी। बच्चों, इसी तरह के भावों को आज आप मेरे साथ इस कहानी में पढ़ने वाले हैं। हाँ बच्चों, यह कहानी मैं आपको पढ़ाना शुरू करूँ उससे पहले मैं आपको इस कहानी का एक छोटा सा परिचय देती हूँ। तो बच्चों, आइए देखिए क्या है यह परिचय। यह जो कहानी है टिकट एल्बम, यह सुंदरा रामास्वामी जी के द्वारा लिखित है और यह एक बालप्रद कहानी है, यानी कि बालकों के लिए कहानी है और बालकों की मनोवैज्ञानिक स्थिति का चित्रण करने वाली कहानी है। इस कहानी में राजप्पा नामक लड़के के बारे में बताया गया है। बच्चों, ये जो राजप्पा है वह अपनी कहानी का मूल पात्र है। क्या बताया है? जिसे कि टिकट एल्बम बनाने का शौक है, यानी कि उसे टिकट एल्बम बनाना बहुत अच्छा लगता है और वह इस टिकट एल्बम को बनाने में बहुत मेहनत करता है और लेकिन अपने द्वारा किए गए एक गलत कार्य के पश्चाताप होने के कारण वह अपना एल्बम नागराजन को सौंप देता है। हाँ बच्चों, जब आप ये कहानी पढ़ेंगे तब आपको पता चलेगा कि राजप्पा के द्वारा एक काम कौन सा गलत हो जाता है, जिसके पश्चाताप के स्वरूप वह अपना एल्बम, जिसे कि वह बहुत मेहनत और बहुत कठिन परिश्रम के साथ बनाता है, जो कि उसे बहुत अधिक प्यार है उस एल्बम से, वह अपना एल्बम नागराजन को सौंप देता है। तो बच्चों, आइए शुरू करते हैं कहानी, देखते हैं क्या है इस कहानी में। अब राजप्पा को कोई नहीं पूछता। बच्चों, ये राजप्पा कौन है? यह राजप्पा वह लड़का है जो कि हमारी कहानी का मुख्य पात्र है, जिस पर की पूरी की पूरी कहानी आधारित है। उसके बारे में बताया जा रहा है कि अब राजप्पा को कोई नहीं पूछता, यानी कि अब राजप्पा से कोई बात नहीं करता। आजकल सबके सब नागराजन को घेरे रहते हैं। नागराजन घमंडी हो गया है। राजप्पा सारे लड़कों में कहता फिरता, पर लड़के भला कहाँ उसकी बातों पर ध्यान देते। नागराजन के मामा जी ने सिंगापुर से एक एल्बम भिजवाया था, वह लड़कों को दिखाया करता। बच्चों, क्या होता है जब आप एक कक्षा में पढ़ते हैं, एक विद्यालय में पढ़ते हैं, तो दो लोगों के बीच में प्रतिस्पर्धा या होड़ बची रहती है। ऐसा ही राजप्पा और नागराजन के साथ था। राजप्पा ने बहुत मेहनत के साथ अपना एल्बम तैयार किया था और नागराजन को उसके मामा जी ने बना बनाया एल्बम सिंगापुर से भिजवा दिया था, जिसके कारण सारे के सारे बच्चे अब राजप्पा को छोड़कर नागराजन को घेरे रहते थे। यह बात राजप्पा को बहुत बुरी लगती थी। सुबह की पहली घंटी के बजने तक सभी लड़के नागराजन को घेरकर एल्बम देखा करते थे और आधी छुट्टी के वक्त भी उसके आसपास लड़कों का जमघट, जमघट यानी जमाव लगा रहता था। कई लोग टोलियों में उसके घर तक हो आए। टोलियों यानी समूह में उसके घर तक हो आए थे। क्यों हो आए थे? क्योंकि उनको नागराजन का एल्बम देखना था। और नागराजन का कौन सा एल्बम वो देखना चाहते थे?
जो कि उसके मामा जी ने उसे सिंगापुर से खरीद कर भेजा था। नागराजन शांतिपूर्वक सभी को अपना एल्बम दिखाता, पर किसी को हाथ नहीं लगाने देता। क्यों नहीं लगाने देता? क्योंकि उसे डर था कि अगर मैं एल्बम को हाथ लगाने दूंगा तो यह खराब हो जाएगा। एल्बम को गोद में रख लेता और एक एक पन्ना पलटता, लड़के बस देखकर खुश होते रहते। बच्चों, आप यह चित्र देखिए, इस चित्र में यह कौन है? यह नागराजन है जो कि अपनी गोदी में एल्बम रखे हुए बैठा है और सारे के सारे बच्चे उसके आसपास खड़े होकर उसका एल्बम देखते रहते थे। और उसका एल्बम इतना अधिक प्रसिद्ध हो गया था लड़कों के बीच में कि वे समूह बनाकर उसके घर तक हो आए थे एल्बम देखने के लिए और सारे के सारे बच्चे विद्यालय में भी उसी के पीछे जुटे रहते थे। फिर देखिए, और तो और कक्षा की लड़कियां भी उस एल्बम को देखने के लिए उत्सुक थीं, यानी कि उस एल्बम को देखना चाहती थी। पार्वती लड़कियों की अगुआ बनी और एल्बम मांगने आई और उनमें से एक लड़की का नाम था पार्वती। उसने क्या किया, वह जो कि लड़कियों की सबसे आगे आई और एल्बम मांगने के लिए आ गई। लड़कियों में वही तेज़ तर्रार मानी जाती थी। तेज़ तर्रार यानी कि उसमें बहुत हिम्मत थी, वह लड़कियों की नेता भी कही जा सकती है। नागराजन ने कवर चढ़ाकर एल्बम उसे दे दिया। शाम तक लड़कियां एल्बम देखती रही, फिर उसे वापस कर दिया। देखिए आगे, अब राजप्पा के एल्बम को कोई पूछने वाला नहीं था। वाकई उसकी शान अब घट गई थी। राजप्पा के एल्बम की लड़कों में काफ़ी तारीफ रही थी, यानी कि जब तक नागराजन का एल्बम नहीं आया था तब तक सारे के सारे लोग राजप्पा के एल्बम के पीछे लगे रहते थे और राजप्पा के एल्बम की तारीफ पे तारीफ किया करते थे, क्योंकि राजप्पा ने उसको बहुत कड़ी मेहनत के साथ बनाया था। मधुमक्खी की तरह उसने एक एक करके टिकट जमा किए थे। बस उसे तो बस एक यही धुन सवार थी। सुबह आठ बजे वह घर से निकल पड़ता था। बच्चों आप देखिए, यहाँ पर मधुमक्खी की तरह कहा है। किसे कहा है? राजप्पा को। राजप्पा को मधुमक्खी की तरह क्यों कहा है? क्योंकि जिस तरह से मधुमक्खी अपने छत्ते में बहुत धीरे धीरे कर कर शहद इकट्ठा करती है, रोज़ाना अपने काम में लगी रहती है, उसी तरह से राजप्पा रोज की रोज अपने एल्बम को बनाने के लिए कड़ी मेहनत करता था। इसके लिए वह सुबह आठ बजे ही घर से निकल जाया करता था। क्यों निकल जाया करता था? क्योंकि उसे अपना टिकट एल्बम बनाना होता था, दूर दूर के देशों के टिकट लगाने होते थे। फिर देखिए, टिकट जमा करने वाले सारे लड़कों के चक्कर लगाता, दो ऑस्ट्रेलिया के टिकटों के बदले एक फिनलैंड का टिकट लेता। यानी कि वह क्या करता था, अगर उसे कहीं दूसरी जगह से कोई ऐसा टिकट मिल रहा होता जो कि उसके एल्बम में नहीं होता, तो वह उस जगह का दो टिकट देकर जो कि उसके एल्बम में नहीं थी उसका टिकट ले लिया करता था। यानी कि उसके पास ऑस्ट्रेलिया के टिकट है तो ऑस्ट्रेलिया के और अधिक टिकट अगर उसके पास है तो वह ऑस्ट्रेलिया के टिकट तो दे दिया करता था, उसके बदले फिनलैंड यानी कि जो उसके एल्बम में नहीं थी उसका टिकट ले लिया करता था। दो पाकिस्तान के बदले एक रूस का, और जैसे कि उसके एल्बम में रूस का टिकट नहीं था तो उसने क्या किया, उसके पास पाकिस्तान के दो और टिकट थे तो पाकिस्तान के दो और टिकट उसने किसी को दे दिए, उसके बदले में उसने रूस का टिकट ले लिया। बस शाम जैसे ही घर लौटता, बस्ते में कोना बस्ते बस्ता कोने में पटक कर अम्मा से चवेना लेकर निक्कर की जेब में भर लेता। ये चवेना क्या होता है? ये चवेना होता है चबाकर खाई जाने वाली खाद्य सामग्री। चवेने में कौन-कौन सी चीज़ आ सकती है बच्चों? चवेने में चना आ सकती है, धानी आ सकती है, ऐसी कोई भी सामग्री हो सकती है जिससे कि हम अपने दांतों से चबा चबा कर खाते हैं। उन्हें वह लेता, अपनी निक्कर की जेब में डालता और निकल पड़ता। खड़े खड़े कॉफ़ी पीकर निकल जाता। चार मील दूर अपने दोस्त के घर से कनाडा का टिकट लेने पगडंडियों में होकर भागता। यानी जब उसे टिकट इकट्ठे करने होते थे तो वह दूरी की भी परवाह नहीं करता था। उसे चार मील दूर उसे अपने दोस्त के पास कनाडा का टिकट मिल रहा था तो वह भागते भागते पगडंडियों से कनाडा का टिकट लेने चला जाया करता था। यानी कि उसके ऊपर धुन सवार थी कि उसका टिकट एल्बम सबसे अच्छा एल्बम बने, उसमें सारे देशों के टिकट हो, उसके लिए वह कड़ी मेहनत करता रहता था। बच्चों, आप लोगों को भी कोई ना कोई शौक़ तो होगा ही ऐसा जिसके लिए आप लोग भी स्कूल से आते ही बस्ता एक तरफ पटक कर अपना शौक़ पूरा करने के लिए निकल जाते होंगे। जैसे किसी को पतंग इकट्ठे करने का शौक़ होता है, किसी को खेल की गेंद इकट्ठा करने का शौक़ होता है। इस तरह के बहुत सारे शौक़ होते हैं जिन्हें पूरा करने के लिए बच्चे दिन रात मेहनत करते हैं। ऐसे ही राजप्पा था। राजप्पा को टिकट इकट्ठे करने का शौक़ था, उसके सिर पर बस टिकट इकट्ठा करने की धुन सवार रहा करती थी। फिर देखिए आगे, स्कूल भर में उसका एल्बम सबसे बड़ा था। बच्चों, होना ही था, जब वह विश्व के सारे देशों के टिकट इकट्ठे कर रहा है तो उसका एल्बम सबसे बड़ा होना था। सरपंच के लड़के ने उसके एल्बम को पच्चीस रुपए में खरीदना चाहा। ध्यान दीजिए बच्चों, कितने रुपए में खरीदना चाहा? पच्चीस रुपए में। किसने खरीदना चाहा? सरपंच के लड़के ने। पर राजप्पा नहीं माना। बच्चों, आपको क्या लगता है राजप्पा क्यों नहीं माना होगा? क्या राजप्पा को पच्चीस रुपए में सरपंच के लड़के को अपना एल्बम बेच देना चाहिए था? नहीं बच्चों, वह उसका शौक था, वह उसके लिए बहुत बड़ी जुनून थी, तो वह क्या पच्चीस रुपये में अपना एल्बम बेच सकता था? वह पच्चीस क्या, अगर उसे कोई पच्चीस सौ भी देता तब भी वह अपना एल्बम नहीं बेचता था, क्योंकि उसने उसे कड़ी मेहनत के साथ बनाया था। घमंडी कहीं का राजप्पा बड़बड़ाया था। फिर उसने तीखा जवाब दिया, तुम्हारे घर में जो प्यारी बच्ची है ना, उसे दे दो तीस रुपए में। सारे लड़के ठहाका मारकर हंसने लगे। बच्चों, आप यहाँ पर ध्यान दीजिए, देखो राजप्पा ने क्या कहा है कि तुम्हारे घर पर जो एक छोटी सी लड़की है तुम उसे तीस रुपए में बेच दो। यानी अपने घर के बच्चे सबको प्यारे होते हैं, उसी तरह से राजप्पा को अपना टिकट एल्बम बहुत प्रिय था, वह उसे किसी भी कीमत पर नहीं बेच सकता था। फिर देखिए, पर अब कोई उसके एल्बम की बात तक नहीं करता, और तो और अब सब उसके एल्बम की तुलना नागराजन के एल्बम से करने लगे थे। यानी कि पहले तो सिर्फ राजप्पा का ही एल्बम था जो कि बहुत अच्छा था, अब नागराजन का एल्बम आ गया था तो सारे के सारे बच्चे अब उसके एल्बम की तुलना नागराजन के एल्बम से किया करते थे। सब कहते थे राजप्पा का एल्बम फिसड्डी है, यानी कि राजप्पा का एल्बम नागराजन के एल्बम की तुलना में बहुत पीछे रह गया है। फिर देखिए, पर राजप्पा ने नागराजन के एल्बम को देखने की इच्छा कभी नहीं प्रकट की, लेकिन जब दूसरे लड़के उसे देख रहे होते तो वह नीची नज़रों से उसे देख लिया करता था। यानी कि राजप्पा ने कभी भी नागराजन का एल्बम नहीं देखा था, लेकिन जो आसपास के लड़के देख रहे होते थे तो उनके साथ वह अपनी नज़रें नीची करके देख लेता था। सचमुच नागराजन का एल्बम बेहद प्यारा था, यानी कि बहुत सुंदर था, पर राजप्पा के पास जितने टिकट थे उतने नागराजन के एल्बम में नहीं थे। पर खुद उसका एल्बम ही कितना प्यारा था, उसे छू लेना ही कोई बड़ी बात थी। इस तरह का एल्बम यहाँ थोड़ी मिलेगा, यानी कि जैसा राजप्पा का एल्बम था वैसा एल्बम क्या बाजार में मिल सकता था? नहीं मिल सकता था बच्चों। एल्बम के पहले पृष्ठ पर मोती जैसे अक्षरों में उसके मामा ने लिख भेजा था, यानी उसके मामा ने जब उसको एल्बम भेंट किया था तो उसके पहले पन्ने पर क्या लिखकर भेजा था? ए एम नागराजन। इस एल्बम को चुराने वाला बेशर्म है, ऊपर लिखे नाम को कभी देखा है? यह एल्बम मेरा है। जब तक घास हरी है और कमल लाल, सूरज जब तक पूरब से उगे पश्चिम में छिपे, उस अनंत काल तक के लिए यह एल्बम मेरा है, रहेगा। देखिए कितनी अच्छी बात उनके मामा ने लिखकर भेजी है कि यह एल्बम कोई चुराएगा तो वह बेशर्म कहलाएगा। यह एल्बम नागराजन का ही है और जब तक यह दुनिया रहेगी तब तक यह एल्बम नागराजन का ही रहेगा। लड़कों ने इसे अपने एल्बम में उतार लिया, लड़कियों ने झट कॉपी और किताबों में टीप लिया, यानी कि नकल कर ली। बच्चों, आप लोग भी तो ऐसा ही करते हैं ना, आपके किसी मित्र के पास कोई बहुत अच्छी चीज़ या बहुत कोई अच्छा गीत लिखा हुआ होता है तो आप उसे अपनी कॉपी में नकल करके उतार लेते हैं और सहेज कर रख देते हैं। ऐसा ही नागराजन के साथ पढ़ने वाले बच्चों ने किया। उन्होंने अपनी कॉपियों में और लड़कों ने अपने एल्बम में फटाफट से उसकी नकल कर ली। तुम लोग यह नकल क्यों करते हो, नकलची कहीं के। राजप्पा ने लड़कों को घुड़की दी, यानी कि धमकी दी। सब चुप रहे पर कृष्णन से रहा नहीं गया। फिर क्या कहा देखिए कृष्णन ने, जा जा जलता है ईर्ष्यालु कहीं का। कृष्णन ने क्या कहा उसे, जाओ जाओ तुम जलते हो नागराजन के एल्बम से, तुम उसके एल्बम से ईर्ष्या करते हो। ईर्ष्यालु किसे कहते हैं? जो कि ईर्ष्या करने वाला होता है उसे हम ईर्ष्यालु कहते हैं। मैं काहे को जलूं, जले तेरा खानदान, मेरा एल्बम उसके एल्बम से कहीं बड़ा बड़ा है। राजप्पा ने शान बघारी। फिर देखिए, अरे उसके पास जो टिकटें हैं वह हैं कहीं तेरे पास, सब क्यों बस एक इंडोनेशिया का टिकट दिखा दो। अरे पानी भरोगे? हाँ, कृष्णन ने छेड़ा, यानी कृष्णन ने कहा कि राजप्पा से क्या कहा कृष्णन ने? कृष्णन ने कहा नागराजन के एल्बम में जो टिकट है क्या वो टिकट तेरे पास है, तू एक इंडोनेशिया की ही दिखा दे। फिर देखिए, पर मेरे पास जो टिकट है वह कहाँ है उसके पास? राजप्पा ने फिर ललकारा। राजप्पा कम थोड़ी था, राजप्पा ने भी कहा कि मेरे टिकट एल्बम में जो टिकट है क्या वह नागराजन के टिकट एल्बम में है, अगर है तो तू दिखा दे। उसके पास जो टिकट है वही दिखा दो। कृष्णन भी कम नहीं था। ठीक है, दस रुपए की शर्त, मेरे वाले टिकट दिखा दो, तुम्हारा एल्बम कूड़ा है। कृष्णन चीखा, हाँ हाँ कूड़ा, लड़के जैसे कोरस गाने लगे। फिर जब कृष्णन कह रहा था तो कृष्णन के साथ साथ सारे के सारे लड़के इस तरह से चिल्लाने लगे। क्या चिल्लाने लगे? राजप्पा का एल्बम कूड़ा है। फिर देखिए, राजप्पा को लगा अपने एल्बम के बारे में बातें करना फालतू है। उसने कितनी मेहनत और लगन से टिकट बटोरे हैं। सिंगापुर से आए इस एक पार्सल ने नागराजन को एक ही दिन में मशहूर कर दिया। पर दोनों में कितना अंतर है ये लड़के क्या समझेंगे। बच्चों, न बच्चों, राजप्पा के मन में बहुत सारी बातें चल रही थी। क्या बातें चल रही थी कि मेरा एल्बम मैंने कितनी मेहनत के साथ बनाया है, ये बच्चे कभी नहीं समझ सकते, जबकि नागराजन का एल्बम तो उसके मामा ने सिंगापुर से ख़रीद कर दे दिया है। इन दोनों एल्बम में कितना अंतर है, यह बात बच्चों को कभी समझ में नहीं आएगी। राजप्पा मन ही मन कुड़ रहा था, यानी कि बहुत परेशान हो रहा था। स्कूल जाना अब खलने लगा था और लड़कों के सामने जाने में शर्म आने लगी थी। क्यों आने लगी थी? क्योंकि लड़के अब उसे चिढ़ाने लगे थे। आमतौर पर शनिवार और रविवार को टिकट की खोज में लगा रहता था, परंतु अब घर गुस्सा हो गया है। घर गुस्सा यानी अपने घर में ही बैठा रहता था। यानी पहले तो उसको शनिवार और रविवार मिलते थे तो वह टिकट की खोजों में लग जाता था, लेकिन अब वह घर के अंदर ही बैठा रहता था। दिन में कई बार एल्बम को पलटता रहता, रात को लेट जाता, सहसा जाने क्या सोचकर उठता, ट्रंक खोलकर एल्बम निकालता और एक बार पूरा देख जाता। उसे एल्बम से चिढ़ होने लगी थी। उसे लगा एल्बम वाकई कूड़ा हो गया है, यानी अब उसे भी यही लगने लगा था कि उसका एल्बम अब बेकार हो गया है, क्योंकि कोई भी उसकी एल्बम के बारे में बात नहीं करता था। उस दिन शाम उसने जैसे तय कर लिया था, वह नागराजन के घर गया। अब कोई कितना अपमान सहे, नागराजन के हाथ अचानक एक एल्बम लगा है, बस यही ना, वह क्या जाने टिकट कैसे जमा किए जाते हैं, एक एक टिकट की क्या कीमत होती है, वह भला क्या समझे। सोचता होगा टिकट जितना बड़ा होगा उतना ही कीमती होगा, या फिर सोचता होगा बड़े देश का टिकट कीमती होगा, वह भला क्या समझे। उसके मन में बहुत सारे विचार चलते रहते थे। उसको लगता था कि नागराजन उसको पता ही नहीं है टिकट एल्बम क्या होता है, उसे यह भी नहीं पता कि टिकट कौन सा बड़ा होता है, बड़े देश का टिकट बड़ा होता है या फिर ज़्यादा पैसों वाला टिकट बड़ा होता है। इस तरह के बहुत सारे विचार उसके मन में चलते रहते थे। उसके पास जितने भी फालतू टिकट हैं उन्हें टरकाकर उससे अच्छे टिकट झाड़ लेगा। कितनों को तो उसने यूं ही उल्लू बनाया है, कितनी चालबाजी करनी पड़ी है। नागराजन भला किस खेत की मूली है। वह नागराजन से मिलने इसलिए जाता है कि नागराजन के पास जितने भी अच्छे टिकट होंगे जो कि उसके एल्बम में नहीं है, वह सारे के सारे नागराजन से ले लेगा, क्योंकि यह काम तो उस यह काम तो राजप्पा बहुत ही आसानी से कर सकता है क्योंकि उसने बहुत लोगों को पागल बनाया है और बहुत लोगों को पागल बनाकर उसने टिकट लिए हैं। तो नागराजन किस खेत की मूली है, यानी कि नागराजन उसके सामने क्या है। बच्चों, आज आपने मेरे साथ आपकी पाठ्यपुस्तक बसंत भाग एक का पाठ टिकट एल्बम का प्रथम भाग पढ़ा, जिसमें आपने देखा कि राजप्पा का एल्बम नागराजन के एल्बम से अब कूड़ा लगने लग गया था। तो राजप्पा परेशान होकर नागराजन से मिलने जाता है और उसके टिकट एल्बम से टिकट लेने की कोशिश करता है। अब हम कहानी के अगले भाग में देखेंगे क्या राजप्पा नागराजन के पास से टिकट लाने में सफल रहेगा या ऐसी कौन सी घटना घटेगी जिसके कारण राजप्पा अपना एल्बम ही नागराजन को दे देगा। धन्यवाद बच्चों।